Hello everyone, welcome to Quant Study. ये हमारा रीजनिंग का तीसरा लेक्चर है। हम अभी साइलॉगिज्म का टॉपिक कर रहे हैं और मैंने ऑलरेडी दो वीडियोस अपलोड कर दी हुई हैं जहाँ पे मैंने साइलॉगिज्म के बेसिक्स और कुछ टाइप्स समझा दी हुई हैं। आज हम तीसरा लेक्चर करेंगे जहाँ पे हम ओनली फ्यू और ओनली अ फ्यू के कुछ केसेस देखेंगे, क्योंकि ये वाला टॉपिक जो है ये हमारे एग्ज़ाम में बहुत ही इम्पॉर्टेंट है। ये वाली जो टाइप है ये हमारे एग्ज़ाम्स में आती ही आती है आजकल। So let's see. Before starting the video I would request कि आप हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को देखने के बाद अगर आपको कोई क्वेरी है तो या तो आप वीडियो के नीचे कमेंट कर दीजिए या फिर ये जो हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स हैं इन पर किसी पर भी जाकर आप क्वेरी डाल दीजिएगा। मैं आपकी क्वेरी को सॉल्व करने की पूरी पूरी ट्राई करूँगी। हमारी फैकल्टी में बाकी टीचर्स के भी प्लेलिस्ट आपके लिए अवेलेबल हैं। आप चैनल पर जाकर प्लेलिस्ट के ऑप्शन में जाकर ये प्लेलिस्ट चेक कर सकते हैं, जहाँ पे संभव सर आपकी डेटा इंटरप्रिटेशन की क्लासेस ले रहे हैं। विशाल सर जो हैं आपके जो स्पीड मैथ्स है उसके ऊपर फोकस कर रहे हैं और नितिन सर जो हैं वो आपके अर्थमेटिक को कवर कर रहे हैं। ओके, सो ये क्वेश्चन जो था ये मैंने कल आपको दिया था करने के लिए एंड कल काफ़ी कम बच्चों ने रिप्लाई किया है। आ, कोई बात नहीं, मैं आपको बता देती हूँ कि इसका क्या आंसर होगा। I hope फिर आपका डाउट जो है वो क्लियर हो जाएगा। Let's see. देखिए, at least some car are jeep, that means see one second, see some car are jeep, right? A few ship is jeep, so ये बन गया ship, right? And no car is bird, so here comes bird. Okay, so conclusion में क्या आ जाएगा? Some cars are not ship is a possibility. ये रहा हमारा कार्स और ये रहा हमारा शिप। क्या इसके बीच में कोई रिलेशनशिप है? नहीं है। That means कि इसकी पॉसिबिलिटी हमारी करेक्ट हो जाएगी, राइट? सेकंड कंक्लूजन देखिए, all birds can be sheep. ये रहा बर्ड्स, ये रहा जीप, जीप। ओके, सो क्या सारे बर्ड्स जो हैं वो जीप हो सकते हैं? ऑफ कोर्स अगर हम बर्ड्स को यहाँ रख देते हैं, ये हमारा बर्ड्स बन जाता है, तो हमारा ये कंडीशन भी सेटिस्फाई हो जाएगी और ये कंडीशन भी ब्रेक नहीं होगी कि no cars is bird. That means this conclusion is also true. So हमारा आंसर हो जाएगा both one and two follows. Okay, Let's move forward. So अब हमारे जो ओनली फ्यू के केसेस होते हैं उसमें हम कई कभी कभार स्टेटमेंट्स में देखते हैं कि हमें स्टेटमेंट में ओनली वर्ड दिया होता है, कई बार दिया होता है फ्यू। ओके, कई बार हमें ओनली दिया होता है, कई बार हमें फ्यू दिया होता है। तो हमें कैसे पता चलेगा कि हम किस केस में क्या वेन डायग्राम बनाएंगे, किस तरह से इसे डिडक्ट करेंगे। सो, मैं आपको पहले बता देती हूँ, फ्यू जो होता है वो हमारा सम ही होता है, फ्यू सम ही होता है, इसका कोई और इंटरनल मीनिंग नहीं होता है। ओके, एंड ओनली भी हमारा जो होता है, ओनली का क्या मतलब होता है, अगर हम इंग्लिश में देखें तो ओनली का मतलब होता है कि वो किसी एक ही चीज़ के साथ एसोसिएटेड होगा, राइट। सो जब भी स्टेटमेंट में कभी ओनली की स्टेटमेंट आएगी तो that means दोनों में से कोई एक ऑब्जेक्ट है वो दूसरे ऑब्जेक्ट से ही रिलेटेड होगा बस, और किसी भी चीज़ से वो रिलेट नहीं हो सकता। Let's see the example. अब देखिए, जैसे मैं आपको बता रही थी, मैंने यहाँ पे लिखा है ओनली ए आर बी जो होता है वो हमारा डिडक्ट होके बन जाता है ऑल बी आर ए। ठीक है, जब भी आपकी ओनली की स्टेटमेंट आएगी, मान लो आपकी ओनली की स्टेटमेंट आई ओनली ए आर बी, तो आप उसका मीनिंग क्या समझेंगे कि सारे जो बी हैं वो ए हैं। That means ये बी ए, that means इसकी वेन डायग्राम कैसे बनेगी, ये रहे बी और ये सब ए के अंदर आ जाएंगे। बट अब ओनली क्यों लगाया, ऑल से भी तो काम चल सकता था, फिर ओनली की क्या ज़रूरत पड़ी। देखिए ओनली का मतलब हुआ कि ये जो बी है, ये जो बी है ये सिर्फ ए का ही पार्ट हो सकता है। अगर क, अ, मैं किसी और स्टेटमेंट में ये बोल दूं कि सम बी आर सी, तो वो करेक्ट नहीं है। ओके, क्योंकि स्टेटमेंट ही बोल रहा है कि only A are B, that means कि ये जो है सी कभी भी बी का पार्ट नहीं हो सकता, बी सिर्फ ए ही हो सकता है और कुछ नहीं हो सकता। ऑलराइट, I hope आपको समझ आ गया हो। अब हम क्वेश्चन देख लेते हैं, उससे आपको ज़्यादा क्लियर हो जाएगा। See, only chairs are tables. अब मैंने क्योंकि आपको वेन डायग्राम बनाना सिखा दिया है तो आपके लिए डिफिकल्ट नहीं होगा। ओनली चेयर आर टेबल, तो हमारा सब टेबल जो है वो चेयर के अंदर आ जाएगा, राइट। सब चेयर जो है हमारा टेबल के अंदर आ जाएगा। Then some chairs are books, ये हमारा बन गया। ओके, सो कंक्लूजन देखते हैं। कंक्लूजन में देखिए all books can be chairs. देखिए all books, all books can be chairs हो सकता है, ये बिल्कुल हो सकता है, ये करेक्ट है। ओके, क्योंकि जो बुक्स है उसके बारे में तो कुछ बोला ही नहीं है कि वो पूरा नहीं जा सकता चेयर में, तो उसकी पॉसिबिलिटी तो होगी ही होगी, राइट। सो सेकंड कंक्लूजन देख लेते हैं, all chairs can be books. ये रही चेयर्स, मैं एक सेकेंड इसको हटा देती हूँ, ये हमारा करेक्ट था। All chairs can be books, ये चेयर्स रही, ये बुक्स रही, दैट मीन्स इस पूरी चेयर को उठकर बुक्स में आना पड़ेगा, which can not be possible, क्योंकि जो हमारा टी है वो सी के अलावा कुछ और नहीं हो सकता, तो वो बी नहीं होगा। दैट मीन्स हमारा ये कंक्लूजन रॉन्ग हो जाएगा just because of this statement. Okay, only chair are table, तो टेबल कभी भी बुक नहीं हो सकते हैं, तो इसीलिए ये वाला हमारा जो कंक्लूजन है वो रॉन्ग हो जाएगा। ओके, आपको समझ आ गया होगा। लेट्स सी, अब कोई क्वेश्चन कर लेते हैं। See, only book are pencil, ये रही पेंसिल, ये रही पेंसिल और ये रही book. Okay, so no book is cat, नहीं है, बना दिया हमने, ठीक है। सम बुक आर कैट, अब कंक्लूजन देखिए, some book are cat, some book cat हो सकती है क्या? ये रही बुक, ये रही कैट, नहीं हो सकती क्योंकि उसने ऑलरेडी बोला है नो बुक इज कैट, तो ये हमारा कंक्लूजन रॉन्ग है। Okay, so next statement, some pencil can be cat, some pencil can be cat, ये तो बिल्कुल ही नहीं होगा क्योंकि पेंसिल जो है, जो पेंसिल है वो सिर्फ बुक हो सकती है और कुछ नहीं हो सकता, ये भी हमारा गलत हो जाएगा, राइट। सो हमारा आंसर आ जाएगा none follows. Okay, I hope आपको समझ आ गया। Let's move to next question. अब सी, अब मैंने आपको फ्यू के बारे में क्या बोला था कि फ्यू जो होता है हम उसे सम की तरह ही कंसिडर करते हैं। Few is nothing but a form of sum. Okay, so यहाँ पे देखिए क्या आएगा अब हमारा, Few wines are cold, तो ये आ गया हमारा वाइन और ये आ गया cold. Some few bottles are wine, ये आ गई bottles, okay right. Some bottles are not vegetables, तो मैंने आपको क्या बताया था, सम नॉट के केस में हम लोग ऐसे बनाते हैं, है ना, ओके। जिसको सम नॉट का समझना हो आप सेकंड लेक्चर देखिए साइलॉगिज्म का, आपको उसमें पूरा कंसेप्ट मिलेगा, आप वहाँ जाके देख सकते हैं। ओके, सो कंक्लूजन्स पे आ जाते हैं हम अपने कंक्लूजन। अब देखिए सम वाइन्स आर वेजिटेबल्स, ये रही वाइन्स, ये रही वेजिटेबल्स, तो क्या सम वाइन्स वेजिटेबल्स हैं? नहीं, बिल्कुल नहीं है। सो ये करेक्ट नहीं है। सो नेक्स्ट देख लेते हैं, no wine is vegetable, no wine is vegetable, no wine is vegetable, ये भी करेक्ट नहीं है। अब, अब देखिए कि क्या ये, अ, कॉम्प्लीमेंट्री पेयर बन रहा है। सम वाइन्स आर वेजिटेबल्स अगर हम करेक्ट कर देते हैं तो no wine is vegetable is never true, that means ये कॉम्प्लीमेंट्री बन रहा है, दैट मीन्स ये इधर और का केस है, right. Am I clear? Next let's move to next question. अब आ गया हमारा ओनली अ फ्यू और ओनली फ्यू वाला case, right. So only a few और ओनली फ्यू का मतलब जो है वो सेम ही है। अगर आपके क्वेश्चन में कभी ओनली अ फ्यू आए या फिर ओनली फ्यू आए, आपको उसे सेम मीनिंग लेकर चलना है, उसका कोई तीसरा मतलब नहीं है। ओके, ये दोनों अलग-अलग एग्जिस्ट नहीं करते हैं, ये दोनों एक जैसे ही हैं। अब देख लेते हैं कि इसको डिडक्ट कैसे करते हैं। सी, अब यहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ है कि अगर कभी भी आपके पास ओनली अ फ्यू का केस आएगा, दैट मीन्स कि वो क्या होगा, some plus some not. Okay, मैं आपको एग्जाम्पल से बताती हूँ। जैसे देखिए यहाँ पे लिखा है only a few are B, तो मतलब कि अगर हम इसका सम का केस लें तो दैट मीन्स ये कैसे बनना चाहिए, ऐसे, राइट, ये सम आया इसका। ओके, और सम नॉट भी होगा तो सम नॉट कैसे होता है हमारा, ये कुछ पार्ट जो है हमारा ये बी नहीं है, राइट। सो अब ओनली अ फ्यू जो है ये इन दोनों वेन डायग्राम्स का एक कॉम्बिनेशन है। So on, so only a few की वेन डायग्राम कैसे बनेगी फिर, ये देखिए मैं आपको बता देती हूँ।
ये देखिए ओनली अ फ्यू के लिए हम बनाएंगे, ये ए कुछ बी है बट कुछ पार्ट है ए का जो बी नहीं है। सो, जब भी ओनली अ फ्यू का केस आएगा तो हम इस तरह की वेन डायग्राम से डिडक्ट करेंगे सो that हम अपने कंक्लूजन्स निकाल सकें। ओके, आई होप आपको क्लियर होगा कि ओनली अ फ्यू जो होता है वो सम प्लस सम नॉट होता है। तो ये देखिए इसमें यहाँ पे सम भी है और ये इसकी वजह से सम नॉट भी है, राइट। चलो आगे चलते हैं। सी, अब मैंने वापस से एग्जाम्पल ली हुई है। आपने पहले इसको ओनली के केस से देखा था, अब ओनली अ फ्यू के केस से देखिए। Only a few chairs are tables, तो कैसे बन जाएगा? I am sorry, only a few chairs are tables, ये रहा चेयर्स, ये रहा टेबल और ये बन गया हमारा ओनली अ फ्यू का Venn diagram. Okay, so some chairs are books, so ये रही हमारी बुक्स, ये हमारी बुक्स आ गई। ओके, सो कंक्लूजन में देखिए all books can be chairs, all books देख लेते हैं, ये रही हमारी बुक्स, ये रही चेयर्स। हो सकती हैं क्या? बिल्कुल हो सकती हैं। ये हमारा बुक का इतना सारा पार्ट, यहाँ पे हम बुक को कहीं पे भी डाल सकते हैं, सो that means ये पॉसिबल है हमारा केस, सो ये करेक्ट हो गया। सेकंड कंक्लूजन देखिए, all chairs can be tables, ये रहा चेयर्स, ये रहा टेबल्स। ऑल चेयर्स कभी भी टेबल्स नहीं हो सकता, क्यों? क्योंकि ये वाला जो पार्ट है ये कभी भी टेबल्स नहीं होगा। ओके, सो इसीलिए ये वाला कंक्लूजन हमारा रॉन्ग हो जाएगा। ऑलराइट, आई होप आपको समझ आ गया होगा। Let's move to the question. Let's see. देखिए, only a few fox are box, ये रही फॉक्स, ये रहे बॉक्स, सो ये हो गया ओनली अ फ्यू का केस कि ये कुछ जो है वो बॉक्स नहीं है और कुछ जो है वो बॉक्स हैं। अब आगे देखिए, only a few box are desk, ये आ गया अब हमारा डेस्क और ये हमारा ओनली अ फ्यू था, इसलिए ये ऐसे आ गया कि बी का कुछ पार्ट जो है वो डी नहीं है। Okay, so no desk is help, so ये हमारा आ गया हेल्प। ओके, सो अब हम कंक्लूजन्स फटाफट देख लेते हैं। कंक्लूजन्स देखिए, all fox being desk is a possibility. ये रहा फॉक्स, ये रहा डेस्क, क्या ये पॉसिबिलिटी है? फॉक्स और डेस्क के बारे में कोई भी हमें रिलेशनशिप डिफाइन नहीं है, तो दैट मीन्स ये कंक्लूजन बिल्कुल करेक्ट है, राइट। सेकंड कंक्लूजन देख लीजिए, some box are not help. ये रहा बॉक्स, ये रहा हेल्प, ये जो पार्ट है बॉक्स का वो हेल्प नहीं है, दैट मीन्स कि ये भी डेफिनेटली ट्रू है। दोनों कंक्लूजन्स हमारे करेक्ट होते हैं तो हमारा आंसर आ जाएगा both one and two follows, right. अब ये वाला क्वेश्चन जो है इसे देखिए, देखिए only a few tables are bench. So ये रहा टेबल, ये रहा बेंच, इसका कुछ पार्ट जो है वो बेंच नहीं है। Okay, only a few benches are chairs. So ये रही चेयर्स और बेंच का कुछ, कुछ पार्ट जो है वो चेयर नहीं है। और लास्ट में उसने बोला है ओनली चेयर आर हट्स। तो मैं एक बार इसको चेयर को बड़ा बना लेती हूँ, ठीक है। ओनली चेयर आर हट्स, तो ये रह गया हमारा हट्स, तो ये रह गया हमारा हट्स, राइट। सो अब हमारा कंक्लूजन्स देख लेते हैं हम। देखिए, some chairs being table is a possibility. ये रही चेयर्स, ये रही टेबल, इन दोनों के बीच में कोई रिलेशनशिप डिफाइंड है नहीं है, सो दैट मीन्स इसकी पॉसिबिलिटी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगी। सेकंड कंक्लूजन देखिए, all benches being tables is a possibility. ये रहे बेंचेस, ये रहे टेबल्स, तो क्या पॉसिबल है? अब देखिए, टेबल का कुछ पार्ट है जो बेंच नहीं हो सकता, ठीक है, बट बेंच के लिए ऐसा कुछ नहीं बोला हुआ है, बेंच पूरा का पूरा टेबल में आ सकता है, तब भी बेंच टेबल का इतना सारा पार्ट रहे। एक सेकेंड, ये देखिए, ये है हमारा बेंच, ओके, फिर भी टेबल का ये वाला जो पार्ट रहेगा, ये वाला अभी भी इस कंडीशन को सेटिस्फाई करता है कि कुछ पार्ट टेबल का बेंच नहीं है। Okay, so this possibility is also correct. क्यों? क्योंकि हमें ये बोला हुआ है कि कुछ पार्ट टेबल का बेंच नहीं हो सकता, बट हमें ये नहीं बताया है कि बेंच टेबल नहीं हो सकता। ओके, सो जब ये पॉसिबिलिटी आ सकती है, क्यों? क्योंकि इसका कोई डेफिनेट स्टेटमेंट है ही नहीं। ओके, सो इसका भी आंसर हो जाएगा both one and second follows, right. So अब एक और क्वेश्चन है, देखिए ये क्वेश्चन मैंने आपको घर के लिए करने को दिया हुआ है, आप इसे कीजिए। अगर आपको कोई भी प्रॉब्लम आती है तो मैं आपको नेक्स्ट लेक्चर में इसका सोल्यूशन दे दूंगी। ओके, और, अ, आप इसके, इसको सॉल्व करके कमेंट में ज़रूर लिखिए कि आपका क्या आंसर आया, उससे मुझे पता चलता है कि आपको मेरा लेक्चर समझ भी आया या नहीं आया। और अगर कोई क्वेरी भी है तो आप प्लीज़ उसे, अ, मेरे सोशल मीडिया हैंडल्स पर या फिर कमेंट में लिख दीजिए, मैं आपकी क्वेरी को ज़रूर सॉल्व करने की कोशिश करूँगी। ओके, थैंक यू। एंड अगर ये वीडियो आपको पसंद आई हो तो इसे प्लीज़ लाइक कर दीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you so much.